Hello and welcome friends, मैं हूं Vikesh और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel hacking master all in one. तो दोस्तों आज की इस वीडियो पे मैं YouTube के कुछ नए अपडेट के बारे में बताने वाला हूं, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो कि आपको देखना ज़रूरी है, क्योंकि यहां पर मैं बताने वाला हूं YouTube के जो नए अपडेट्स है जो कि रिलेटेड है आपके कॉपीराइट क्लेम से और आपकी जो yellow dollar है उससे रिलेटेड है। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना। तो वीडियो जो है बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो जानने के लिए देखते रहिए वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आप सभी को पता होगा, हम वीडियोस अपलोड करने के बाद कुछ ही घंटे के बाद जैसे ही हम पब्लिश कर देते हैं, पब्लिश करने के बाद कुछ ही मिनट बाद जो है आपको पता चलता है कि आपकी जो वीडियोस है वो कॉपीराइट क्लेम है, यानी कि आपके वीडियोस के अंदर कोई कॉपीराइटेड मटेरियल है, ठीक है। और ये भी पता चलता है कि आपकी जो वीडियोस है वो yello dollar हुआ है या फिर नहीं। कई बार तो ऐसा हो जाता है कि वीडियो अपलोड करने के बाद ही yello dollar हो जाता है, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा, क्योंकि अभी आपको जो है वीडियो अपलोड करने से पहले ही पता चलने वाला है। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना, ये जो अपडेट है बहुत ही बढ़िया अपडेट लाया गया है। तो दोस्तों वीडियो अपलोड करते समय ही आपको जो है पता चलने वाला है कि ये जो वीडियोज़ है ये yello dollar है या फिर नहीं, यानी कि एडवर्टाइज़र फ्रेंडली कंटेंट है या फिर नहीं। और भी यहाँ पर आपको पता चलने वाला है कि आपकी जो वीडियोज़ है वो कॉपीराइट क्लेम है या फिर नहीं। अगर इनमें से कोई भी निकलता है, जैसे कि आपकी वीडियोज़ पे yello dollar आने वाला है तो आपको पता चल जाएगा, या फिर आपकी जो वीडियोज़ है वो अगर कॉपीराइट क्लेम है वो भी पता चलने वाला है। अगर कॉपीराइट क्लेम आ जाता है तो आपको जो है यहाँ पर फिक्स करने का मौका भी मिल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, यानी कि अभी जो है आप वीडियो अपलोड करोगे तो आपके वीडियोज़ पर कॉपीराइट क्लेम ही नहीं आएगा और जो आपकी yello dollar है वो तो कभी नहीं आएगा, ठीक है। तो चलिए इसे थोड़ा सा गौर से समझने की कोशिश करते हैं। तो दोस्तों जैसे ही हम डेस्कटॉप साइट पर वीडियोस को अपलोड करते हैं, यहाँ पर क्या होता है, आपकी जो वीडियोस है वो प्रोसेसिंग होता है, जो कि अपलोडिंग होता है। यहाँ पर टैग, टाइटल वगैरह हम जो है डिस्क्रिप्शन सब कुछ दे देते हैं और यहाँ पर देखिए वीडियो एलिमेंट भी आता है। फिर हम जो है यहाँ पर कार्ड एंड स्क्रीन वगैरह देते हैं। लेकिन वीडियो एलिमेंट के साथ आपको साइट पर और एक ऑप्शन देखने को मिलेगा जो कि होगा चेक्स नाम से, ठीक है। अब यहाँ पर और एक ऑप्शन आएगा जो कि चेक है। अब इस चेक का क्या काम है वो मैं बता देता हूँ। सबसे पहले तो चेक जो है दो चीज़ों को आपको जो है चेक करेगा, चेकिंग करेगा, ठीक है। एक है कॉपीराइट क्लेम को चेक करेगा और दूसरा है ads friendly guideline, यानी कि जो आपकी yello dollar है उसे चेक करेगा। तो दोस्तों कॉपीराइट क्या करेगा कि आपके वीडियो के अंदर कोई भी कॉपीराइट मटेरियल है, जैसा कि कोई भी किसी का फ़ोटो यूज़ कर लिया हो, किसी का वीडियो यूज़ कर लिया हो, तो यहाँ पर बता देगा, ठीक है। और यहाँ पर उसके नीचे आपको देखने को मिलेगा जो कि एड सूटेबिलिटी लिखा हुआ है, वो क्या करेगा कि आपकी जो, तो दोस्तों आपकी जो वीडियोज़ है वो अगर कम्युनिटी गाइडलाइन को फॉलो नहीं कर रही है तो वहाँ पर लिखेगा कि आपकी जो वीडियोज़ है वो इशू लिखेगा, जो कि इशू फाउंड लिखेगा, ठीक है। अभी दोनों का काम आपको पता चल गया। ये जो चेकिंग सिस्टम है, आपकी जो कॉपीराइट क्लेम है वो तो बहुत जल्दी हो जाता है, लेकिन आपकी जो एड सूटेबिलिटी है वो थोड़ा सा टाइम ले सकता है, ठीक है, बहुत ज़्यादा टाइम लेता है ये। तो आपको करना क्या होगा, आपकी जो विंडो है उसे क्लोज कर देना है और ये जो है बैकग्राउंड पे चेकिंग करता रहेगा, ठीक है। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं कि आपको क्या करना है अगर आपके वीडियोस पे कॉपीराइट कंटेंट आ जाता है, कॉपीराइट क्लेम अगर आ जाता है तो। तो देखिए सबसे पहले तो हमें यहाँ पर पता चलने वाला है कि आपकी जो वीडियोस है वो कॉपीराइट क्लेम है। तो आपको सिंपली करना क्या होगा, व्यू डिटेल पर आपको जो है क्लिक कर देना है। जैसे ही आप व्यू डिटेल पर क्लिक करोगे आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा तीन ऑप्शन आपको जो है देखने को मिल जाएगा। एक होगा इफेक्टेड चैनल, ठीक है, मतलब कि चैनल इफेक्ट लिखा होगा, और दूसरा होगा विजिबिलिटी, और तीसरा होगा आपकी जो मोनेटाइजेशन है उसके बारे में। अब यहाँ पर आपकी जो चैनल की जो इफेक्ट है वो वहाँ पर लिखा होगा कि नॉट इफेक्टेड लिखा होगा, क्योंकि कॉपीराइट क्लेम आपके चैनल को कुछ भी नहीं कर सकती, ठीक है। ये आपको जान लेना चाहिए अगर आप एक यूट्यूबर हैं तो। और आपकी जो विजिबिलिटी है वो आपकी वीडियो जो है ड्राफ्ट पर रहेगा, ठीक है। और आपकी जो मोनेटाइजेशन है वो इनएलिजिबल होगा, क्योंकि आप मोनेटाइजेशन ही इनेबल नहीं कर पाओगे अगर कोई कॉपीराइट मटेरियल आपके वीडियोस पे अंदर आ जाता है तो। तो यहाँ पर और उसके नीचे लिखा होगा कि आपकी जो वीडियोस है वो किसका है, ठीक है। अगर आप, आप किसी का वीडियो यूज करते हो तो यहाँ पर लिखा होगा, अगर आप किसी का वीडियो यूज करते हैं तो उसका नाम लिखा होगा, यहाँ पर लिखा होगा कि ये जो वीडियो है उस बंदे का है, ठीक है। और उसके नीचे लिखा होगा ये जो वीडियो है कितने सेकंड से लेकर कितने सेकंड तक जो है आपने यूज किया है, यानी कि ड्यूरेशन आपने कितना यूज किया है वो जो कॉपीराइट मटेरियल है उसका यहाँ पर दिखाएगा, ठीक है। यहाँ पर टाइम दिया गया होगा। तो दोस्तों यहाँ पर और एक चीज़ लिखा होगा, ठीक है, जो कि यहाँ पर लिखा है कि अगर आपका जो भी अर्निंग होता है, ठीक है, आपके वीडियो के थ्रू जो भी अर्निंग होता है वो जाएगा कॉपीराइट ओनर के पास, आपके पास नहीं आएगा एक भी रुपया, ठीक है। सारा पैसा जो है कॉपीराइट ओनर के पास चला जाएगा, ठीक है। ओके, तो दोस्तों अब हम बात करते हैं इसे कैसे बचोगे। तो देखिए दोस्तों साइड पर लिखा हुआ है एक्शन, ठीक है, तो एक्शन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही एक्शन पर क्लिक कर दोगे यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर पहला ऑप्शन दिया गया है ट्रिम आउट सेगमेंट, और दूसरा ऑप्शन दिया गया है रिप्लेस सॉन्ग, और तीसरा ऑप्शन दिया गया है म्यूट सॉन्ग। तो यहाँ पर क्या होगा, तो दोस्तों अगर आप ट्रिम आउट सेगमेंट पर जैसे ही क्लिक कर दोगे आपका जो कॉपीराइट मटेरियल होगा, जो भी वीडियोस आपने यूज किया है, जो भी फोटोज सॉन्ग वगैरह कुछ भी यूज किया है, तो वहाँ से वो पार्ट जो है कट के हट जाएगा, ठीक है, यानी कि आपका जो कॉपीराइटेड पार्ट है वो हट जाएगा। और दूसरा है यहाँ पर रिप्लेस सॉन्ग, यानी कि अगर आपके वीडियोस के अंदर कोई सॉन्ग यूज किया है और वो कॉपीराइट क्लेम है तो आपको सिंपली करना क्या होगा, रिप्लेस सॉन्ग पर क्लिक करके कोई और सॉन्ग को आपको जो है डाल देना है। इससे भी आप जो है कॉपीराइट क्लेम से बच सकते हैं। तो दोस्तों आप हमेशा ट्राई करो कि एनसीएस यानी कि नॉन कॉपीराइट साउंड वाला जो सॉन्ग होता है उसे जो है आप इस्तेमाल करने की कोशिश करो। और तीसरा है यहाँ पर म्यूट सॉन्ग, ठीक है, तो यहाँ पर जैसे ही क्लिक कर दोगे कोई भी अगर कॉपीराइट सॉन्ग है तो वो ऑटोमेटिकली म्यूट हो जाएगा, लेकिन वीडियो इतना अच्छा नहीं लगेगा, पूरा का पूरा जो है म्यूट हो जाएगा और सारा का सारा अर्निंग आपको मिलने लगेगा। लेकिन उसके अलावा आप अगर सोचते हैं कि ये जो कंटेंट है ये आपका है और ये किसी का भी नहीं है और बाय मिस्टेक यूट्यूब जो है ये क्लेम करने लगा है या फिर कोई भी क्लेम कर दिया है, तो आपको सिंपली करना क्या होगा, यहाँ पर देखिए डिस्प्यूट का ऑप्शन है, तो उस डिस्प्यूट पर आपको क्लिक कर देना है।
तो
दोस्तों डिस्प्यूट पर क्लिक करने के बाद आपको तुरंत ही जो है पब्लिक नहीं करना है। अगर आप डिस्प्यूट पर क्लिक करके डायरेक्टली पब्लिक कर देते हो तो उस वीडियो से जितना भी अर्निंग होगा आपको नहीं मिलेगा, वो जो अर्निंग है वो होल्ड हो जाएगा। तो इसे बचने के लिए आपको जो है इंतजार कर लेना। तो दोस्तों जैसे ही आपको पता चलता है आपकी जो वीडियो है वो कॉपीराइट क्लेम फ्री है, तो आप जो है आसानी से वीडियो को बाद में पब्लिश कर सकोगे।
तो
तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। आई होप वीडियो अच्छी लगी होंगी। अच्छी लगे तो लाइक करना ना भूले। अगर आपको ऐसे ही यूट्यूब रिलेटेड वीडियोस देखना है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा। बाय बाय दोस्तों, मिलता हूँ मेरे नेक्स्ट वीडियो।
तो।